बारती किसान संग जिला हमिरपुन ने जिला रासोवे अधिकारी पवन शर्मा के मादिम से प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी को ग्यापन बेजा संग नयमांग उठाई है कि HDBT किसम का कपास, BT किसम के बेंगन और GM किसम के सरसों बीच को किसानों तक पहुंचाने वाली बिक्रेता कमपनियों के खिलाप सब कानूनी करेवाई की जाएगी बारती किसान संग जिला हमिर्पुन ने शुकरवार को जिला रासुबय अधिकारी पवन शर्मा के मादिम से प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी को ग्यापन बेजा संग नयमांग उठाई कि स्टी बीटी किसम का कपास, बीटी किसम के बेंगन और जीएम किसम के सरस्नों बीच को किसानों तक पहुंचाने वाली बिक्रेता कमपनियों के खिलाप सब कानूनी कारवाई की जाएगी इसमें हानी कारक जीन डाले जा रहे हैं संग के परदेश अधिक्स डक्टर शौमदेव सर्मा ने कहा कि जब से बीटी कपास की खेती का देश में परचलन हुआ तबी से मुनाफ़क होर 20 कमपनियों का दबदवा बढ़ गया है और अन्दतक किसान आतम हत्या करने लगा उन्होंने कहा कि जीन भसल में कोई भी अधि उपजाओ सकती बाला जीन नहीं डाला जाता है डक्टर शौमदेव ने कहा कि जो कमपनिय ऐसी हरकतें करती है उनको प्रतिबंदित किया जाएगा काली सूची में डालना और उन्हें देश के बाहर का रास्ता दिखाना आती अवश्यक हो गया है स्टी बीटी कपास में प्रयोग होने वाला खरपतवार नाशिक गलाईफोसेट का बिश्या अलग है यह गलाईफोसेट असब को मुक्त में कैंसर आदी ब्यानक रोग देने वाला है इसे प्रतिबंदित किया जाएगा आज भाट्यक सांसंग हिमाचन परदेश पूरे परदेश में धन्ना और परदर्सन कर ला है क्योंकि जो किसानों के लिए बीज की समस्या है और बीज जो है उसमें बिविन परकार के बीज आज मार्केट में चोरी के तरिके से आ रहे है और जीये फसले बीती बिरिंजल बीती कपास और एच्टी बीटी एक नया परकार का बीज आ गया है जिसमें गलाइफोसेट पर स्प्रे करने के बाद केवल और पौधा नहीं मरेगा जिसमें एक परकार का इसका डीयेम में चेंज किया गया है और उसके चारों कर जो भी गलाइफोसेट स्प्रे किया जाएगा उससे सारी जो बनस्بत्तिया वहां की मर जाएगी और यह एक लाइफूसेट जो है यह डवली एक्चो के दारा जो वर्ड हेल्थ हरगेनाजीशन है उसके दोरा प्रमानित किया गया है कि यह कैंसर पैदा करता है वो वहाँ पर एक कैंसर इसके गलाइफोसेट किया जी है HDBT का जो प्रियोग बाहरास्टा और पांच-छे परदेशों में इसका जो चोड़ मित के तरिके से किसानों तक पहुंच गया है जो की बिलकुल आना धिकरित है गयर कानूनी है अनर्तिक है और हम भार सरकार से राज़ा सरकार से मांग करते हैं पूरे देश भर में आज भारतियक संग परदर्सन कर रहा है अगर शरकार से मांग करते हैं कि इस वकार की जो भी कंपनिया जो भी बीज बिकरिता इस पर आये हुए है अगर उनके पर कारेवाई नहीं की जाती है तो पूरे देश भर में इसका एक जन अंदोलन की खड़ा किया जाएगा क्योंकि हम बजार में पैसा देकर के बीज के साथ कैंसर खेश देंगे अगर ओई बीज कपास का जब आप गाय को भैंस को चारे के रूप में देंगे तो वहीं से वह सारा रसाइनिक जो है आपकी फूर्ट छेन में पुर्खादय स्रिंकला में आ जाएगा और बीटी बरिंजल, बीटी सोयवीन, मक्का, सरसों इस सब परकार का बीज जो है जी बिल्कुल अनाद ही घृता है बिल्कुल सरकार के दोरा माननेता नहीं है ये बजार में आ चुका है तो इस परकार का बीज जो है वो बिल्कुल प्रतिमिंद्द किया जाए जो भी कमपनिया है उनको ब्लैक आउट किया जाए उनको देश से बाहर निकाला जाए और जिससे सक्से सक्स कानून जो है उगो लगाया जाए खेत हमारा है बीज जो है कमपनिया दे रही है और जो हम उसके साथ कैंसर आप दे रहे हैं इस परकार की जो व्यवस्था है इसकी व्यवस्था में सक्ति से कानून बढ़े और भार सरकार इसके उपर जो है इद कंपनियों को ब्लैक आउट करें और बाहर का रास्ता दिखाए दूसरी बात आती है जो किसानों के लिए अन भीरन परक सरकार से आगरे करता है समवेदन सीर सरकार है हम आगरे करते हैं बार बार की बेस आरा पसुझों की व्यवस्था सेंचुरी में करें बंदरों की जो व्यवस्था है उसको करें ताकि जो खेती करने का मौाला है उकी पैदा किये जाए लग भग इस में जो है पचास परस्त जो किसान है गर्म लाके के उखिती चोड़ चुके हैं तो उसके लिए जो कौन बाद्या है और चाहे समाज इसमें पूरी तरह से सरवागिता देगा भातेक साल सांग इसमें फ्रेंटल अर्गेनाजिशन की तरह से समाज में आ करके आगे आएगा लेकिन सरकार इसमें पहलता जी को हम यहाँ पर ग्यापन दे रहे हैं तो उस और सभी मुड़ एसडियम ओफिस में ब्लॉक में तैसीद द्वारा के द्वारा लगभग हिमाचन में 70 खंडों में आज इस तरह का ग्यापन दिया जा रहा है इस मौके पर जिला परिशत स्थ्या पबन कुमार अमी चंद प्रिंस ठाकुर पलवीर किशोर प्रशोतम लाज चंदर सेकर कमलेश रमेश पटियाल कुलदीप परकास ठाकुर ने सहित अन्या लोग उपस्तित रहे इसके साथ उन्होंने परदेश के मुख्यमंत्री से मांग उठाए कि लावारिस पसों और बंद्रों के लिए जंगल में सेंचरी बनाकर उचित परबंदन किया जाए उन्ना कांगडा और सिर्मौर में अनाज मंट्रियां स्तापित की जाए